हालो फ्रेंड्स मैं हूँ रिना विरसदार और आप देख रहे हो घर का खाना और घर के खाने में आज जो हम बनाने जा रहे वो है बैंगन के पकोडे बहुत आसान तरीका है इसे बनाने का मैंने एक बार इसे स्ट्रीट पे खाया था तो मैंने सेम प्रोसेस से घर पर बनाया है बहुत आसान तरीका है इसे बनाने का और ये खाने में इतने टेस्टी लगते हैं कि पूछो मत बैंगन जिसे पसंद नहीं आता वो तो बहुत एंज़ॉय करेंगे इस पकोडे को तो चलिए फिर देखते हैं इसके रेसिपी तो मैंने यहाँ पे ले लिये हैं आदा किलो बैंगन और इस बैंगन को हमें इस तरह से कट कर लेना है इसका जो डंटल वाला पार्ट होता है उसे आदा कट कर लेना है मैं और एक पीस आपको इसका कट करके दिखा देती हूँ इस तरह से इसका थोड़ा थोड़ा पार्ट उपर का भी हटाना है और नीचे जो डंटल बच जाता है उसका आधा पार्ट हमें हटा देना है सिर्फ हमें पकड़ने आना चाहिए इस तरह से थोड़ा सा डंटल हमें इसका रखना है इसी तरह से सारे डंटल्स मैंने हटा लिये है अब इसे साप पानी से भी मैंने धो लिया है और पोच लिया है अब क्या करेंगे इसके बीच में से हम इसको कट लगाएंगे इसको चार हिस्सों में याने की दो बार इसे कट लगाना है और चार हिस्सों में हमें इसे बाटना है याने की चार पीसे इसके करने हैं लेकिन अलग-अलग नहीं करेंगे जैसे हम भरवा सबजी के लिए बैंगन कट करते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसे कट करना है अब देख सकते हैं इस तरह से हमें कट करना है मैं और एक पीस आपको कट करके दिखा देती हूँ इस तरह से एक कट पहले लगाना है और दूसरा कट भी इस तरह से लगाना है इसमें किडे भी होते हैं इसलिए इसे देख भी सकते हैं और इसको चार पार्ट में डिवाइड भी कर सकते हैं अब क्या करेंगे जैसे जैसे हम कट करेंगे वैसे वैसे पानी में डालते जाएंगे नहीं तो ये काले पड़ जाएंगे और पानी में थोड़ा सा नमक भी डालेंगे तो ये काले नहीं पड़ेंगे और इसका कलर जैसा है बिल्कुल वैसा ही रहेगा इस तरह से कट करते जा कर हमें इसमें डाल देना है इस तरह से डालते जाना है पूरी तरह से हम डालने के बाद इसमें डाल देते हैं ओई मैंने यहाँ पे सारे बैंगन डाल दिये हैं तब तक आप एक काम करिएगा मेरे चानल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर दीजिएगा यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कर दीजिएगा अब हम इने इसमें ओईल अभी तक नहीं डाला है सिर्फ थोड़ा सा इसे इस तरह से रोस्प करना है हलका सा इसका कलर चेंज होने तब इसका कलर अच्छे से चेंज हो चुका है इस स्टेज में हम इसमें डाल देते हैं तीन से चार चमच तेल तेल डालने से यह अच्छे से फ्राय हो जाएंगे और सॉफ्ट हो जाएंगे तो मैंने इसमें तेल डाल दिया है अब हम इसे फिर से हिलाएंगे ताकि हर एक बैंगन के ऊपर अच्छे से ओईल लग जाए oil लगने से ये जल्दी पक जाएंगे gas की flame को मैंने कम कर दिया है अब इसे इस तरह से हलका सा फैलाएंगे और इसके उपर रख देते हैं lead lead रखने से ये जल्दी पक जाएंगे तो मैंने यहाँ पे lead रख दी है और इसे बीच बीच में हिलाते हुए हमें पकाना है बैंगन बहुत जल्दी पक जाते हैं अब चेक कर लेते हैं ये पके है या नहीं फिर से इसे इस तरह से घुमा लेते हैं और चेक करते हैं कि ये पके है या नहीं अगर soft हो चुके हैं ज्यादा सॉफ्ट हमें नहीं करना है, हाँ ये पक चुके है, बहुत अच्छे से ये पक चुके है, अब ग्यास के फ्लेम को मैंने बन करके साइड में रखा है, अब चलते हैं नेक्स प्रोशेस के तरफ, तो मैंने यहाँ पे एक बाउल ले लिया है और इसमें डाल दिया है बेसन, दो कब बेसन मैंने लिया है, आप डाल देते हैं इसमें कुछ मसाले, सबसे पहले मैंने दरदरा कुट के लिया है, धनिया, सुखा धनिया, इसे डाल दिया है, मैंने सारे मसाले फ्रेश ही लिये हैं, सारे कुट कर लिये हैं मैंने, आप डाल दिया है जीरा पावडर red chili powder इसके बाद मैं डाल देते हैं healthy powder और healthy powder डालने के बाद हम इसमें डाल देते हैं lesson lesson इसमें डालने से बहुत अच्छा taste आ जाता है यह optional है अगर आपको अच्छा लगे तो डाल दीजी अगर आप नहीं खाते हो तो इसे skip भी कर सकते हो इसके बाद में मैंने डाल दिया है टेस्ट के अनुसार नम्म अब डाल देते हैं हरा धनिया हरा धनिया और इसके बाद में मैंने थोड़ा सा इसमें डाल दिया था करीपत्ता अब डाल देते हैं आजवाइन इस तरह से हलका सा हातों से रगडते होगे इसमें हाजवायन डालेंगे रगडने से इसकी खुश्बू पकोड़ों में बहुत अच्छे से आजाएगी और बहुत टेस्टी भी ये बनेंगे अब डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी और इसका पकोड़ों जैसा घोल बना लेते हैं तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है एक विश्कर की मदद से हम इस तरह से इसका घोल बना लेते हैं बहुत आसान है इसे बनाना तो आप देख सकते हो यहाँ पे मैंने गोल बना लिया है थोड़ा सा गाड़ा मैंने रखा है नॉर्मली जैसे पकोड़े हम बनाते हैं उससे थोड़ा सा गाड़ा मैंने रखा है अब यह गोल एकदम रेड़ी है अब हम इसमें डाल देते हैं इनो अब सबसे पहले मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है बैंगन को और इसे अच्छे से थंडा कर लिया है अब डाल देते हैं थोड़ा सा इनो इनो डालने से ये बहुत अच्छे से क्रिस्प भी बनेंगे और बहुत ही सॉफ्ट भी बनेंगे अंदर से सॉफ्ट और उपर से क्रिस्पी ये पकोड़े लगते हैं बहुत टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार ये पकोड़े हैं आप चलते हैं इन्हें बनाने के लिए तो ग्यास के उपर मैंने पहले से ही कड़ाई चड़ा रखी थी उसमें ऑईल डाल दिया था अब पकोड़ों को हमें इस तरह से याने की बैंगोन को हमें इस तरह से खोलते हुए इसे हर तरब से इस आटे को हमें लगाना है इस घोल को हमें लगाना है और ओयल में इस तरह से छोड़ते जाना है मैं और एक पीज आपको दिख़ा दू इसके डंठल को पकड़ना है और इस थरह से हर एक पीज को हमें इसमें डुबोते हुए इसमें डालते जाना है बस सिंपल तरीका है इसे फ्राय करने का तो यहाँ पर मैंने सारे पकोड़े इसमें डाल दिये है गयास की flame को मैंने कम कर दिया है याने के medium gas पे अभी मैं यसे fry कर रही हूँ अंदर तक ही अच्छे से पकने चाहिए इसलिए medium gas के उपर ही आप इसे पकाएं गयास की flame को अगर आपने high पे रखा तो ये उपर उपर ही पक जाएंगे अंदर तक कच्छे रह जाएंगे अगर ग्यास की फ्लेम को अपने एकदम कम कर दिया तो ये ज़्यादा ओइल सोक लेंगे इसलिए याद रखे पकोड़े कभी भी बनाते बग्यास की फ्लेम को मेडियम पर ही रखे तो ग्यास के फ्लेम को मैंने मेडियम पे रखा हुआ है और भी दोनों साइड से हमें इसे फ्राय कर लेना है तो आप देख सकते हो ये दोनों साइड से अच्छे से पक चुके हैं अब इसे निकाल लेते हैं हम एक डीश में ये खाने में इतने अच्छे लगते हैं कि पूछो मत इसके साथ में एक स्पेशल चटनी भी बनाई जाती है उस चटनी के रेसिपी मैंने पहले ही चैनल के उपर अपलोड की है इसलिए मैंने उसे नहीं दिखाया है आप चाहे तो महां जाके विजिट कर सकते हो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसकी लिंक दे दूँगी आप देख सकते हो वो चटनी मैंने कैसी बनाई है इसमें जो पकोडे निकलते हैं छोटे वाले उससे वो चटनी बनती है वो स्पेशल चटनी होती है पकोडों की वड़ापा के लिए भी वही चटनी यूज की जाती है बहुत से चाट में वो चटनी यूज की जाती है तो आप इसे एक बार जरूर ट्राइ की जाएगा उस चटनी के साथ में ये पकोडे बहुत अच्छे लगते हैं पकोड़े कुनसे भी हो वो चटनी अगर हो तो बहुत मज़ा आता है तो ये बेबी पकोड़ा होता है ना इसमें जो निकला हुआ इस तरह का तो इससे वो चटनी बनाई जाती है इसकी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी तो इसे भी निकाल के स मुलि जो दोकारा चाहरा के लिए सहर कुल्ड़ा के लिए तो बले हमें मैंने सब्स लिए अप्लेट मेंा पहलेifying लेकिन नीचे ल है आप देख सकते हों ये पकोड़े काने में इतना हैं जल सब सब पकोड़ों में मुझे ये पकोड़े बहुत अच्छे लगते हैं आप भी इसे एक बार जरूर ट्राइ कीजिए गा और ये रेसिपि आपको कैसी लगी कमेंड बॉक्स में जरूर कमेंड कीजिए गा अगर अभी तक मेरे चैनल को आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सबस्क्राइब कर दीजिए गा यह वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कर दीजिए गा जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ में इसे शेर जरूर कीजिए गा तो मि मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रेसिप के साथ में तब तक के लिए बैबाई